तो दोस्तों, Vaishnavi Organic Dairy farm में आपका स्वागत है। आज हम एक और नेचुरल प्रोसेस, तो दोस्तों एक और नेचुरल सिस्टम प्रोसेस से आपके साथ हम खड़े हैं, जिसमें हम गायों और इंसानों को बचाने के लिए जो कार्य करने के लिए लगे हुए हैं। आजकल हम ज़्यादा जो खाद का इस्तेमाल कर रहे हैं खेतों में, जिससे गायों का जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है दिन पर दिन ख़त्म हो रहा है और दूध की गुणवत्ता भी ख़राब होता जा रहा है और गाय कई नई नई बीमारियों से ग्रसित हो रहा है। तो इन बीमारियों से हम कैसे बचाएं, ये आपके सामने जो रखा हुआ आप देख रहे हैं, ये देखिए, ये आंवला है, सूखा आंवला। हमने जो है पिछले साल इस आंवला को सुखा करके रख दिया था और इसके बाद हम हर महीने में पाँच दिन, दस दिन, दो चार दिनों के गैप में गायों को आंवला खिलाते हैं, जिससे कि गाय जो है रोग मुक्त हो जाएगा और दूध जो टेस्ट है, दूध का जो गुणवत्ता है वो बहुत शुद्ध हो जाएगा। देखिए आंवला का पानी कैसा है, लाल। ये देखिए कितना गुणकारी है। ये जब गाय खाएगी तो दूध समझ सकते हैं कितना अच्छा आएगा। इसमें विटामिन सी बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, जो गायों को रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ा के रखेगा और कई बीमारियों से भी प्रोटेक्ट करेगा। और जो खाद खाती है, आजकल खाद्य पदार्थ गाय खा रही है, केमिकल से ग्रसित हो रही है, जो खान पान के वजह से, उसको भी फिल्टर करने में काम आएगा। तो अभी हम एक गाय को खिलाने वाले हैं। इसको हमने सुबह पर फूलने के लिए डाला था। अभी हम आंवला को लेके चलते हैं गायों के पास और इसे गायों को खिलाएंगे। ये गाय हैं, अब इनको हम आंवला खिलाने वाले हैं। तो आइए, तो हम आ चुके हैं गायों के पास और गाय खा शुरू करो। तो हम आ चुके हैं गायों के पास आंवला लेकर, और ये आंवला अब हम गायों को खिलाने वाले हैं। तो गाय खाने के लिए बेचैन है और इससे इनको बहुत फ़ायदा होगा। सभी प्रकार के बीमारी से ग्रसित होने से बचेंगे और इनका सेहत में सुधार होगा। विटामिन सी और कई प्रकार का मिनरल इनको मिलेगा। तो गायों को सालों भर कुछ दिनों का 10-15 दिन के गैप पे, 10 दिन का गैप पे ज़रूर आंवला खिलाना चाहिए, जिससे इनका रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगा। जो भी खाद्य पदार्थ खाते हैं उनसे जो हानियाँ होता है उनसे इनका बचाव होगा और रोग इनको कभी दोबारा उत्पन्न नहीं होगा। तो अब शुरू करते हैं खिलाना। ये देखिए हमने डाल दिया, दिखाओ, दो मुट्ठी डाल दिया, खा रही है गाय। इसको भी दो मुट्ठी डालते हैं।
ये देखिए, खाने के लिए बेचैन है, एकदम तड़प रहा है गाय, और ये भी खाने के लिए बेचैन है। अभी अगले को ले चलते हैं। सभी गाय रोग मुक्त हो जाएगी अगर इसे खाएगी, और दूध जो है बहुत शुद्ध हो जाएगा, दूध का गुणवत्ता काफ़ी बढ़ जाएगा और दूध बहुत टेस्टी हो जाएगा। तो तो हमने सभी गायों को डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, एक बार फिर वापस आते हैं, इनको खिलाएंगे। थोड़ा सा पानी डाल दिया, जो आंवला का पानी आप देख सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए कितना पावरफुल है। ये गाय खाएगी तो रोग मुक्त रहेगी, कभी इनको रोग हो नहीं पाएगा। तो इनको महीने में कम से कम तीन बार, चार बार, दो बार अवश्य खिलाएं, जिससे बीमारी ग्रसित ना हो पाएंगे और दूध भी इनका शुद्ध हो जाएगा। और गोबर जो इनका जो गाय का जो बीमारी से ग्रसित होने का जो खतरा है वो बहुत कम हो जाएगा। तो इस तरह से आप आ, आंवला का उपयोग कर सकते हैं। ये आपको दूध के द्वारा आपके सेहत तक जो शुद्ध दूध पहुंचेगा वो बहुत फ़ायदेमंद होगा। तो आप सभी को खिलाएं और स्वस्थ रखें। धन्यवाद।